हेलो दोस्तों, आज इस video में हम लोग सीखेंगे कि Photoshop में किसी भी फोटो का बैकग्राउंड कैसे Remove करेंगे आसान तरीके से। तो चलिए पहले मैं Photoshop में दिखा देता हूँ आपको फॉर्मेट। जैसे मान चलिए हमारे पास ये देखिए, हमारे पास ये फॉर्मेट है, ठीक है, मतलब ये फोटो है। इस फोटो का हम क्या किया, यहाँ पास बैकग्राउंड Remove किए हैं। देखिए हमारे पास ये बैकग्राउंड Remove करके फोटो कुछ इस तरह से हो गया। अब इसको किसी भी बैकग्राउंड पर हम इसको अच्छे से शिफ्ट कर सकते हैं, अच्छे से उसको रेडी कर सकते हैं। ये चीज़ हम Photoshop में कैसे किए ये हम लोग आज देखेंगे। तो मैं यहाँ पास इसको क्लोज कर देता हूँ यहाँ पर। अब हमारे पास ये फोटो है, अब इस फोटो को हम अच्छे से रेडी कर लेते हैं। अब इसको हम, इसका जो बैकग्राउंड दिया इस बैकग्राउंड को हमको कट कर लेना है, ठीक है। तो जो फोटो है इस फोटो को हमको जूम करते हुए काम करना है। तो इसको जूम करने के लिए हमारे पास शॉर्टकट क्या है, कंट्रोल स्पेस, कंट्रोल स्पेस दबाना और इस तरह से हम इसको जूम कर लेना है, जूम इन, ठीक है। अब इस जूम करना, अब इस इमेज को ऊपर नीचे आगे पीछे हमको पकड़ के करना है तो स्पेस बटन दबाएंगे और इस तरह से हैंड का आ जाएगा आइकन। अब इसको पकड़ कर हम इस तरह से ऐसे ऊपर नीचे कर सकते हैं, ठीक है। तो अब यहाँ पास हमको जो टूल्स यूज करना है, पेन टूल यूज करना है। पेन टूल की मदद से हम इसका बैकग्राउंड को Remove करेंगे। तो पेन टूल कहाँ है, देखिए यहाँ पास आपका टूल बॉक्स में जो इस तरह से जो आइकन दिख रहा है आपका पेन टूल है। सिंपल बस आपको पेन टूल पे क्लिक करना है, लेफ्ट बटन। जब पेन टूल को क्लिक करेंगे तो यहाँ इसका प्रॉपर्टीज आ जाएगा। इस प्रॉपर्टीज में आपको ये सेकेंड नंबर और सिलेक्ट कर लेना है, पाथ। आपको ये शेप नहीं सिलेक्ट करना है, ये पाथ सिलेक्ट करना है। पाथ को हम लोग सिलेक्ट करेंगे, इसके बाद कुछ नहीं करना है। अब यहाँ से इमेज को जूम करते हुए इसको हमको सिलेक्शन बनाना है। तो यहाँ से ऐसे ऐसे क्लिक करते जाएंगे, इस तरह से सिलेक्शन बनाते जाएंगे, ऐसे इस तरह से इमेज को पूरा चारों तरफ से हम सिलेक्ट करेंगे। जहाँ से स्टार्टिंग की है वहां पर चारों तरफ सिलेक्शन करके लाके मिलाएंगे इसको इस तरह से। अब इसको ऊपर नीचे ऐसे करना हो तो स्पेस, स्पेस बटन दबाएंगे तो इस तरह से हैंड का आइकन आ जाएगा। अब इसको पकड़ के इमेज को ऊपर नीचे अपना कर सकते हैं ऐसे। इसको काफी आराम से आप कीजिएगा, मैं थोड़ा सा जल्दी जल्दी कर रहा हूँ। इस तरह से हम अच्छे से सिलेक्शन इसको करेंगे। मैं वीडियो थोड़ा सा स्किप कर रहा हूँ क्योंकि ज़्यादा बड़ा वीडियो बन जाएगा, तो वीडियो में थोड़ा सा स्किप कर दे रहा हूँ ताकि ज़्यादा बड़ा वीडियो ना बने। इस तरह आपके पास अगर हेयर के पास आएगा तो इस हेयर को भी आपको कभी अच्छे से सिलेक्शन बनाना है। देख लीजिएगा अपने हिसाब से इसको सही तरीके से सिलेक्शन कीजिएगा। हमारे पास सिलेक्शन इस तरह से बना रहे हैं। पेन टूल की मदद से काफ़ी आसानी से हम बैकग्राउंड को Remove कर सकते हैं इस तरह से कट करके।
अब हमारा जो सिलेक्शन स्टार्टिंग से जो बना था वो कंप्लीट होने वाला है। देखिए हमारे पास वहाँ पर जाके बस मिला देंगे। इस तरह से सिलेक्शन करते जाना है आपको और जहाँ से स्टार्टिंग किए थे वहाँ ले चारों तरफ से सिलेक्शन करने के बाद वहाँ ले जाके आप मिलाएंगे। हमारा वहाँ पास पहुँचने वाला है। आप आराम से कीजिएगा सिलेक्शन, काफ़ी अच्छे से होगा ये। इस तरह से देखिए अभी हमारा सिलेक्शन कंप्लीट होने वाला है। यहाँ से स्टार्ट किए थे, यहाँ ले जाके हम बस यहाँ पर ऐसे मिला देंगे, इसके ऊपर ऐसे क्लिक कर देंगे। ये हमारा चारों तरफ से सिलेक्शन हो चुका। अब इसको छोटा करना है, ऑल्ट स्पेस, ऑल्ट स्पेस करके इस तरह से हम इसको छोटा कर लेंगे। ठीक है, अब चारों तरफ से हमारा सिलेक्शन बन चुका है। इसके बाद अपने कीबोर्ड से करना है कंट्रोल इंटर। कंट्रोल इंटर करेंगे तो देखिए कुछ इस तरह से आपके चारों तरफ सिलेक्शन बन चुका। अब यहाँ पर आपका देखिए जो लेयर है, ठीक है, इस लेयर के ऊपर आपको क्या करना, अगर लेयर आपका शो ना करे तो विंडो में जाकर यहाँ से आप लेयर ले आएंगे, यहाँ से ये लेयर को टिक कर लीजिएगा, आ जाएगा। तो अब इस जो बैकग्राउंड जो लेयर है इसके ऊपर माउस का राइट क्लिक करेंगे। राइट क्लिक करने के बाद यहाँ पर देखिए ऑप्शन शो करा है लेयर व्यू कॉपी, इस पर हम क्लिक करेंगे। क्लिक करेंगे तो क्या हो गया, दोनों अलग अलग हो गए। देखिए हमारा जो बैकग्राउंड हो गया ये लेयर अलग से बन गया। जैसे आप देख रहे हैं तो इसका जो बैकग्राउंड का है इसका आपको ऑफ कर दीजिए, तो देखिए अभी हमारा ये अलग से दिख रहा है। ठीक है, तो अब हमको इसको अलग से सेव करना है जो हम कटिंग किए हैं। ठीक है, तो जस्ट फाइल में चल जाइए, फाइल में जाने के बाद न्यू में चल जाइए और यहाँ एक नया पेज ले लीजिए। तो यहाँ पे कोई भी साइज का पेज देख लीजिएगा, ले लेंगे। जैसे हम यहाँ पास ये साइज ले लीजिए, इसका रिजोल्यूशन आप रख लीजिए थ्री हंड्रेड, थ्री हंड्रेड करेंगे और यहाँ से ट्रांसपेरेंट सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद जस्ट ओके करेंगे। ओके करेंगे तो कुछ इस तरह से आ जाएगा। अब यहाँ मूव टूल सेलेक्ट करेंगे, मूव टूल। अब ये जो सिलेक्शन बनाए थे इसके ऊपर हम क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद इसको पकड़ के हम यहाँ पास लाएंगे। ठीक है, अब देखिए यहाँ पास आ गया, इस तरह से बड़ा कर लेंगे। अब इसको छोटा करना है तो ऑल्ट स्पेस इस तरह से छोटा करेंगे। अब इसको चारों तरफ से छोटा करना है तो ऑल्ट शिफ्ट दबाना है, ऑल्ट शिफ्ट इस तरह से कोने में कर्सर रखना है और इस तरह से हमको छोटा करना है। ये देखिए, ठीक है। अब यहाँ पास जस्ट हम इसको पकड़ के ऐसे बीच में लाएंगे। अब इसको बड़ा करना है तो कंट्रोल स्पेस इस तरह से हम बड़ा कर लेंगे। अब देखिए अब हमारे पास होगी, इसको और थोड़ा छोटा करना, ऑल्ट शिफ्ट दबाएंगे और इस तरह से इसको छोटा करेंगे। देखिए हमारे पास इस तरह से ये हो गया। अब किसी भी बैकग्राउंड पे हम इसको ले जाके अच्छे से इसको शिफ्ट कर सकते हैं, काफी अच्छे से ये बन जाएगा। ठीक है, अब इसको जैसे हमको अगर सेव करना होगा, जैसे बाद में इसका मान चलिए हमको काम करना है, इसको सेव करना है, ठीक है, तो इसको सेव भी हम कर सकते हैं।
तो इसको सेव करने के लिए जस्ट यहाँ पर हम फाइल में चल जाएंगे। फाइल में जाने के बाद जस्ट यहाँ सेव एज पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर लोकेशन देख लीजिए किस लोकेशन में करना हमको डेस्कटॉप पे करें। यहाँ पास डाल दीजिए क्या नाम से आप सेव करेंगे, ये नेम डाल दिए। अब यहाँ से फॉर्मेट, फॉर्मेट में चलिए और यहाँ से आप सेलेक्ट कर लीजिए पीएनजी, पीएनजी फॉर्मेट आप सेलेक्ट कर लीजिए। अब जस्ट सेव पे क्लिक करेंगे। सेव पे क्लिक करने के बाद जस्ट ओके, ये हमारा क्या हो गया, सेव हो गया। अब इसको मैं मिनिमाइज कर रहा हूँ, देखिए हमारे पास ये सेव हो चुका है, ये देखिए, ठीक है। इसको मैं यहाँ पास बड़ा करके दिखा देता हूँ आपको। तो देखिए हमारे पास इस तरह से यहाँ पास ये शो कर रहा है। अब किसी भी मतलब Photoshop में किसी बैकग्राउंड को अच्छे से लाकर उसको अच्छे से वहाँ पर शिफ्ट कर सकते हैं, उसको अच्छे से एडिट करके। तो यह प्रोसेस था, किसी भी आप बैकग्राउंड, किसी भी फोटो का बैकग्राउंड कट करके उसको अच्छे से आप सेट कर सकते हैं। तो I hope यह video आपको समझ में आ गया होगा। अगर आपको यह video अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करें। Thank you.